हालो टीम गबरू, वेलकम टू गबरू फेटेंस, जो भी मेरे छोटे भाई नए है ना इस चैनल पे, मैं उनको एक चीज बता दूँ कि भाई मेरे इस चैनल पे आपको हमेशा बेसिक्स के उपर हेल्प मिलेगी, चाब वो डाइट से लेटेट हो, चाब ट्रेनिंग से लेट ये मैं खाऊं ये ना खाऊं, ये मेरे लिए अच्छा है, ये सारे सवाल आपको हमेशा परेशान करते रहेंगे, तो जैसा कि हम पढ़ाई करते हैं, एबी, सी, डी, काखा, गागा, ये सब चीज़े सीखते हैं, बेसिक क्लियर करते हैं, फिर वर्ड बनाना सीखते हैं, ऐस कितने का आपको भी पढ़ सकता है, अगर आप लोग भी उसको यूज़ करने चाहते हैं, पूरी सीरीज दिखा हूँगा, जब भी मैं कोई नया सप्लिमेंट अपने लिए यूज़ करूँगा, ये वीडियो आप लोग के सामने जरूर रख दिया करूँगा, डीटेल में, मैंने क्यूं लिया, क्या लिया, किसले लिया, क्या रीजन था सब चीज़ें, तो आब आज के टोपिक पे बढ़ते हैं, कि मैंने यूज़ किया नीड का प्यूर मासगेनर, इसको यूज़ करने का एक ही रीजन था, कि मैं नेट पर सच कर रहा था, अभी ऑफ सीज़न में इसकी क्वालिटी सुपीरियर होती है इसके प्रोड़क्ट की तो मैंने का चलो इसी से स्टार्ट करते हैं तो यह नीड का प्यूर मास गेनर टैनल ब्यास का जिसकी कॉस्ट मुझे पड़ी पैंतालिसो अरपेश पैंतालिसो मैं इसकी सर्विंग लेता हूं सिर्फ सो ग्राम क उस 100 ग्राम में almost 14-15 ग्राम प्रोटीन 68 ग्राम के आसपास कार्ब्स और 6-7 ग्राम फैट मुझे मिल जाता है तो जो मेरा 300-400 क्यल्डरीज का सर्प्लस है वो इससे मेरा पूरा हो रहा है last 20-25 दिन से मैं यूज़ कर रहा हूँ मैं आराम से लो जैसा कि मैंने आपको बोला है आपको पता होना अची है कि आपको क्या करना है तो अगर आप क्वालिटी गेन करना चाहते हैं तो 300-400 क्यल्रीज का सर्प्लस जो होता है वो मोर देन इनफ होता है बाकी जो है ट्रेनिंग में आप अपनी स्ट्रेंथ पर फोकस कीज़े जितने अच्छे से स्ट्रेंथ बढ़ाओगे जैसे मैं डेडलेविट बैंच इन सब चीज़ों फोकस कर रहा हूँ दो-दो-तीन-तीन किलो मैंने प्लस भी कर लिया पिछले एक महीने में डेडलेविट भी किलो मैंने इस बार पहले मैं 190 पे भी मुझे हलका बो सपोर्ट लेना पड़ता था पर लास्ट टाम मैंने 190 की डेडलेविट भी सेल्फ मारी तो स्ट्रेंथ पे भी मैं अच्छे से काम कर रहा हूँ अगर आप जो हो सकते हो टेस के बार में बाद करूँ तो टेस्ट भी बहुत अच्छा है तीन स्कूप लेनी पड़ जाती है मैं आपको दिखाता हूँ ऐसे प्केट में घुलता यह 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 है इसकी स्कूप सियरा यह स्कूप है इसकी ऑल्मोस्ट धाई स्कूप में 100 ग्राम मिरा बन जाता है यह ठीक है न और यह क्वालिटी वाइस जो है नीट के बारे में सब लोग मुझे बोल रहते हैं कि भाई इसकी क्वालिटी जो है और प्रोड़क्स की मुकाबले केस्ट में कोई कमी नहीं है रिजल्ट भी मुझे समझ में आ रहे हैं अच्छे लग रहे हैं जैसा कि पर मैं इक चीज आपको बता दू नुट्रिशन करेक्ट होना बड़ा ज़रूरी है अगर आपकी डायट ट्रेनिंग अप टूदा मार्क नहीं तो आपकी ब्रेंड का ल किसे और कर सकते हो टेस्ट में क्वालिटी में किसी तरीकिसे कोई कमी नहीं है प्रोटीन और काब्स फैट का बैलेंस रेशो है आपके सरपलस में आपको जरूर हल्प करेगा तो आप लोगों को समझ में आऊगा पसंद आयागा तो इस तरीके की वीडियो के लिए आप बन